अन्मोडा पुलिस ने एक श्रातिर तसकर को गुलदार की खाल के साथ गिरफतार किया है? बताया जो आ रहा है कि आरोपी गुलदार की खाल को तराई में बेचने के लिए लेच्वा रहा था लेकिन इससे पहले ही पुलिस ने उसे गिरफतार कल लिया ASP रच्वीता जुयाल ने प्रस्वारता कर बताया कि सोमेश्वर पुलिस सोज्री और NTF ने कोसी दौला घट पुल के पास बागिश्वर निवासी 28 वर्शी अनंत किशोर को गुलदार की खाल के साथ गिरफतार किया पुलिस की पूछताच में आरोपी ने बताया कि पुलिस ने आरोपी के खिलाफ वन यजीव संदक्शन एक के तहत मुकत्मा दर्जकर आरोपी को जेल भेज दिया अलमॉडा से नसीम एहमत की रिपोर्ट रोड में कोसी मार्ग में हमें एक व्यक्ति मिला जिसके बैग में गुलदार की एक खाल बरामद हुई है इस व्यक्ति का नाम नंद किशोर है और यह 28 वर्ष के उमुर के हैं बागेश्वर के रहने वाले हैं और अलमोडा से इनों अपने एजुकेशन करी है तो इनके बैग में गुलदार की खाल जो बरामत हुई है वो 160 सेंटिमीटर लंबी और 58 सेंटिमीटर चौड़ी है इसमें हमने समिश्वर थाने में मुकदमा दर्ज करा है वन जीव संद्रक्षन अधिनियम के तहरे